बढ़ते एक बड़ी खबर आपको बताते हैं। Chandigarh से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। कांसल नया गांव के बागू के पास बम मिलने की सूचना मिली है। ये Chandigarh से बड़ी खबर, कांसल नया गांव के बागू के पास ये बम मिलने की सूचना इस वक्त मिली है। बागू से कुछ ही दूरी पर सीएम के हेलीकॉप्टर का हेलीपैड भी है और ये बड़ी खबर इस वक्त सामने आ रही है। सुरक्षा एजेंसियों के माध्यम से सूचना पाकर मौके पर पहुंची Chandigarh पुलिस। वहां पर पुलिस अब पहुंच गई है और आपको यह भी बताते हैं, बागू से कुछ ही दूरी पर सीएम के हेलीकॉप्टर का हेलीपैड भी है और इसको लेकर यह अपने आप में एक बड़ी जानकारी इस वक्त सामने आई है और अब पुलिस मौके पर पहुंचकर आगे की कार्रवाई शुरू कर रही है। आपको बता दें, बागू से कुछ ही दूरी पर वहां पर मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर का हेलीपैड भी है और ये पूरा जो मामला है ये कांसल गांव का इस वक्त नया गांव के बागू में पास बम मिलने की सूचना मिली है। ये आप तस्वीरें भी देख देख लीजिए, ये तस्वीरें भी इस वक्त सामने आई है कांसल नया गांव के पास की। और अब यहां पर पुलिस पहुंचकर इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है कि आखिर ये क्या है और क्या इस तरह से ये जो चीज है ये सामने आई है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त सिर्फ और सिर्फ खबर फास्ट पर आपको दिखा रहे हैं। ये इस वक्त इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त इस घटना पर जुड़ गए हैं। जी मनीष, क्या कुछ जानकारी है? अनिल दत्त सेमवाल इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनिल, क्या कुछ पूरी जानकारी है?
जी बिल्कुल, देखिए अभी Chandigarh और पंचकू जो पंजाब का बॉर्डर है उसके बिल्कुल साथ में और यहाँ से कुछ ही दूरी पर हरियाणा और पंजाब के मुख्यमंत्री का आवास है और करीब यहाँ से एक किलोमीटर की दूरी पर हेलीपैड है जहाँ से कि पंजाब और हरियाणा के दोनों के मुख्यमंत्रियों के जो हेलीकॉप्टर हैं वो चलते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो यहाँ से करीब एक किलोमीटर की दूरी पर अभी अभी सूचना जो है वो पुलिस को मिली है और यहाँ पर पुलिस की टीमें पहुंची हैं, बम स्क्वाड की टीमें पहुंची हैं और फिलहाल जिस स्थान पर ये बम मिला है वहाँ पर एक एहतियातन जो है उस उस पर उसको किसी भी तरीके से अप्रिय घटना ना हो इसके चलते प्रबंध किए गए हैं पुलिस की तरफ से।
हम्म जी।
रेत के बड़े यहाँ पर देख सकते हैं कि बोरियां लगा दी गई हैं चारों तरफ, ड्रम जो है एक रख दिया गया है और साथ ही इसे डिस्पोज ऑफ करने के लिए भी जो बम स्क्वाड की टीमें हैं वो फिलहाल पहुंच चुकी है।
हम्म हम्म हम्म
और यहाँ पर एक दिखाना चाहेंगे कि रिहायशी इलाके के बिल्कुल साथ में ये बॉम्ब जो है वो आ, मिला है।
अ, बिल्कुल अनिल जी जी हम्म
ये आ, पंजाब का बॉर्डर है, यहाँ से पंजाब शुरू होता है, नया गांव का ये एरिया है और यहाँ से बिल्कुल ठीक आ, पिछली तरफ तरफ करीब आधे से आधे किलोमीटर के आ, की दूरी पर जो हेलीपैड है जहां से पंजाब और हरियाणा के मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर उतरते हैं, इस इससे करीब आधे किलोमीटर की दूरी पर ये bomb जो है वो फिलहाल मिला है।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। अनिल जी, जी अनिल जी, क्या
तो यहाँ पर जैसे ही सूचना पुलिस के पास, जी
क्या कुछ पता लग पाया कि आखिर ये आया कहां से, किस तरह से वहां पर जो है रखा गया है? क्या कुछ इस तरह की अपडेट सामने आई है पुलिस की तरफ से?
देखिए, अब ये देखना होगा और अब पुलिस की टीमें यहाँ पर मौके पर पहुंचेंगी तो उसके बाद ये पता लगाने का प्रयास पुलिस की तरफ से किया जाएगा कि आखिर ये यहाँ पर कैसे आया है, आ, किस तरीके से यहाँ पर इसे पहुँचाया गया है।
हम्म हम्म
ये तमाम चीज़ें जो हैं वो जांच का विषय है, लेकिन पहली प्राथमिकता पुलिस की यही रहेगी। bomb स्क्वाड की टीम पहुंची है अभी और यहाँ से इसे लेकर जाना जा, जाया जाएगा क्योंकि आसपास रिहायशी इलाका है, यहाँ से ले जाकर इसे फिर डिफ्यूज जो है वो किया जाएगा bomb स्क्वाड टीम की तरफ से।
हम्म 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 हम्म। अनिल जी, अनिल जी, कल जम्मू कश्मीर में भी एक बड़ा ऐसा हादसा हुआ है, हमला हुआ है, जो सिविल लोग वहां पर हैं।
जी
आज सुबह भी वहां पर आईईडी ब्लास्ट हुआ है, तो क्या ऐसे इस चीज को जोड़ा जा सकता है? क्या इस तरह से आतंकवाद अपना फिर वो पैर पसारने की कोशिश में है?
देखिए, फिलहाल ये देखना होगा कि आ, कितना पुराना ये बम है, किस तरीके से गिराया गया है और फिलहाल करीब तीन से चार किलो इसका वजन फिलहाल बताया जा रहा है।
हम्म
जब एक्सपर्ट्स की टीमें पहुंचेंगी तो इस के बारे में और जानकारी जो है वो साझा की जाएगी।
हम्म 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 हम्म
आ, ये भी हो सकता है कि ये पहले से यहाँ पर हो या ये भी हो सकता है कि अभी इसे हाल ही में गिराया गया है। ये तमाम चीज़ें जो है वो फिलहाल जांच का विषय पुलिस के लिए है।
हम्म हम्म।
जी
बिल्कुल, हेलीपैड के इतना नजदीक अनिल जी bomb का आना वाकई में एक सवाल भी खड़ा करता है वहां पर सुरक्षा एजेंसियों या पुलिस के ऊपर, क्योंकि इतना नजदीक वहां पर ये इस तरह का जो है ये चीज पाई गई है।
आ, बिल्कुल, आ, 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 यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल ज़रूर खड़े होते हैं क्योंकि आ, एक तरीके से आ, और भी ज़्यादा सतर्कता रहती है जब आ, दो स्टेट्स के जो बॉर्डर हैं आ, वो रहते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल।
Chandigarh हालांकि पंजाब की राजधानी है, आ, आ, बावजूद इसके जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर आ, सुरक्षा व्यवस्था जो है वो कड़ी रहती है और आ, क्योंकि मुख्यमंत्री पंजाब और मुख्यमंत्री हरियाणा का आवास यहाँ से कुछ ही दूरी पर है, उसके चलते भी सुरक्षा व्यवस्था जो है यहाँ पर काफ़ी चुस्त दुरुस्त रहती है।
हम्म हम्म
बावजूद इसके आ, यहाँ पर ये जो bomb मिला है, आ, ये देखना होगा कि किस तरीके से लेकर आया गया है, ये पहले से यहाँ पर है, पुराना bomb है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अभी देख देखनी होगी कि क्या कुछ इसमें से निकल कर सामने आता है।
हम्म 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 ठीक है,
जी।
ठीक है अनिल जी, बहुत बहुत शुक्रिया ये महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर Chandigarh से सामने आई थी।